नमस्कार विद्यार्थियों, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे एक और नए शानदार और कमाल के वीडियो में। तो विद्यार्थियों, जैसे कि आप सभी को पता है 28 फरवरी को आपका केमिस्ट्री बारहवीं का पेपर होना है। तो बच्चों, आज के इस वीडियो में आपके 28 फरवरी की बोर्ड परीक्षा के लिए मैं पूरे अध्याय से सुपर मोस्ट ऐसे सिलेक्टेड क्वेश्चंस लेकर आया हूँ और उनका सॉल्यूशन लेकर आया हूँ, जिसे यदि आप पढ़ लेते हो, आपने पूरा उन्हें रट लिया, चाहे आपने साल भर से कुछ भी पढ़ाई नहीं की हो या फिर थोड़ी बहुत पढ़ाई की हो, यदि आपने इन्हें पढ़ लिया तो आप केमिस्ट्री के पेपर में पैंसठ से ऊपर नंबर लेकर आने वाले हो। यह गारंटी मेरी है, लर्न क्लब की है, गारंटी रहती है। तो बच्चों, आप पैंसठ से ऊपर नंबर लोगे और आप परीक्षा में बिल्कुल भोकाल मचाने वाले हो। बहुत ही ऐसे कम क्वेश्चन है बच्चों जो कि आपको पढ़ने हैं, इसके अलावा आपको एक भी क्वेश्चन नहीं पढ़ना है। तो विद्यार्थियों, जैसे कि आप सभी को पता होगा, इस बार बोर्ड परीक्षा में आपके लीक पेपर वायरल नहीं हो रहे हैं, ना ही आगे होने वाले हैं। आपने अभी जो आपका हुआ था पेपर, फिजिक्स का पेपर हुआ था, आपने उसमें एक्सपीरियंस कर लिया होगा, तो आपको असली पेपर के चक्कर में नहीं पढ़ना है, वरना आप फेल भी हो सकते हो। तो बच्चों, मैं आपको जो क्वेश्चन दे रहा हूँ, सिर्फ आपको ब-, उनकी तैयारी करनी है, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है, कहीं भी आपको नहीं भटकना है, आपको सॉल्यूशन भी यहाँ पर दिया जा रहा है। तो विद्यार्थियों, आप इस वीडियो के लिए लाइक का बटन जरूर से दबा दीजिएगा, साथ ही चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, ताकि हम जैसे ही कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे आपको उसका तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। चलिए वीडियो को हम बिना किसी देरी के शुरू कर लेते हैं। और एक और बात बच्चों, आपको मैं यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, जो भी आपके जो यूट्यूब पर पेपर वायरल हो रहा है, सारे पेपर बिल्कुल फर्जी है। उनके लिए आप केवल एक व्यूज़ हो, उनके लिए आप केवल एक पैसा कमाने का जरिया हो, लेकिन हम चाहते हैं कि आप परीक्षा में टॉप करो। तो चलिए शुरू कर लेते हैं।
तो बच्चों, पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, सोल्व नहीं हो पा रहा है तो घबराओ मत, इसका सॉल्यूशन है डाउटनट ऐप। जिस भी सवाल में आपको डाउट है उसकी फोटो खींचो, क्रॉप करो और पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपको उसका वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा, वो भी फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी। अब चाहे आपका सवाल क्लास छठी से बारहवीं, आई I T, JEE या नीट का हो, या फिर सीबीएसई, यूपी, बिहार, राजस्थान या अन्य स्टेट बोर्ड का हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, maths, biology, science, के सभी सवालों के जवाब मिलेंगे सिर्फ डाउटनट ऐप पर।
आपके
साथ ही डाउटनट पर चल रही है क्लास नौवीं से बारहवीं, आई I T, JEE और नीट के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेस, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आ रहे हैं रैंक वन।
तो
आज ही डाउटनट ऐप इंस्टॉल करो, अपने सभी डाउट्स भगाओ और टॉप रैंक लिए।
तो चलिए विद्यार्थियों, सबसे पहले हम आ जाते हैं यूनिट वन की तरफ। यूनिट वन का नाम है आपका ठोस प्रवावस्था। तो विद्यार्थियों देखिए, इस अध्याय में आपको केवल वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की आपको तैयारी करनी है, क्योंकि इसमें एक अंक वाले वस्तुनिष्ठ प्रश्न के आपको चार क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाने हैं।
तो विद्यार्थियों देखिए सभी हमने यहाँ पर जो है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, सिलेक्टेड वस्तुनिष्ठ प्रश्न आपको दे दिया है। केवल आपको इन्हें ही पढ़ना है, इन्हीं में से आपके जो है क्वेश्चन यहाँ पर फंसने वाले हैं। आप फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या फिर वीडियो में अभी आगे आपको ये बता दूंगा कि आप इसका जो है पीडीएफ सॉल्यूशन किस प्रकार डाउनलोड कर सकते हैं। तो पूरा आप देख लीजिए बच्चों, इन्हीं में से आपके जो है क्वेश्चन यहाँ पर फंसने हैं। बच्चों यदि आपने इन क्वेश्चन को हल्के में लिया तो बच्चों आप जो है परीक्षा में फेल हो जाओगे, इसलिए बच्चों आपको इनको पढ़ लेना है। अब बच्चों अब हम आ गए हैं यूनिट टू की तरफ। देखिए बच्चों कितने कम ही क्वेश्चन दिया हूँ बच्चों मैंने आपको, बस आप इन्हें पढ़ लीजिए, ठीक है बच्चों। और चाहे तो बच्चों आप जो है एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी पढ़ सकते हैं, लेकिन आपको सबसे पहले इन्हें पढ़कर ख़त्म कर देना है। जब आप इन्हें पढ़कर ख़त्म कर दोगे उसके बाद ही यदि आपके पास समय बचता है तो आप जो है दूसरे क्वेश्चंस को निकाल सकते हो और उन्हें पढ़ सकते हैं। अब बच्चों हम यूनिट टू की तरफ आ गए हैं। यूनिट टू का नाम है विलयन यानी कि सॉल्यूशन। इसमें आपको दो अंक का एक प्रश्न और तीन अंक के प्रश्न आपको पूछे जाने हैं। तो बच्चों सबसे पहले आप जो है दो अंक के प्रश्न को देख लीजिए और यहाँ पर आप फटाफट यहाँ पर देख लीजिए पूरा उत्तर। बच्चों हमारा ये पहला वीडियो बच्चों जिसमें आपको जो है वेरी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चंस बताया जा रहा है, साथ ही में सॉल्यूशन भी दिया जा रहा है पीडीएफ सहित। बाकी सब बच्चों यूट्यूब पर जो है फर्जी बाड़ा कर रहे हैं। हमें जो है थंबनेल इस प्रकार के बनाना पड़ता है ताकि आपने देखा होगा बच्चों मैंने थंबनेल में लिखा हूँ असली पेपर, लेकिन बच्चों असली पेपर वगैरह कुछ भी नहीं होता है। सब सारा जो है बच्चों आपको यहाँ पर अटेंशन लेने के लिए आपको लिखा जाता है। बच्चों मुझे भी ऐसा लिखना पड़ता है क्योंकि यदि मैं थंबनेल में लिख दूँ महत्वपूर्ण प्रश्न तो कोई भी हमारे वीडियो को नहीं देखता है, इसलिए हमें ऐसा सब लिखना पड़ता है। लेकिन बच्चों हम जो वीडियो के अंदर में आपको सही चीज़ यहाँ पर क्लियर कर देते हैं। अब बच्चों यूनिट थ्री में बच्चों आपको जो देखिए जो है पाँच अंक का प्रश्न पूछे जाने वाला है, है ना बच्चों। तो बच्चों आपको इस अध्याय को तो बच्चों अच्छे से तैयारी आपको कल ही कर ही लेनी है। अब बच्चों देखिए मैं आपको जो क्वेश्चन बता रहा हूँ बच्चों देखिए ये वाला क्वेश्चन, कोलराउश का नियम को परिभाषित कीजिए। बच्चों ये वाला जो क्वेश्चन है बच्चों हर बार परीक्षा में पूछा जाता है। दो साल पहले बच्चों मैंने भी बारहवीं केमिस्ट्री की परीक्षा दी है, यह वाला क्वेश्चन बच्चों मुझे देखने को मिला था, हर बार पूछा जाता है, बिल्कुल गारंटी बच्चों आपको इसे तो बच्चों आप चाहे कुछ पढ़िए ना पढ़िए, लेकिन बच्चों इस नियम को बच्चों आपको तैयार कर लेना है। Very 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 most IMP बच्चों क्वेश्चन यहाँ पर रहने वाला है, है ना बच्चों। इसके बाद विद्यार्थियों आपको बढ़ जाना है, आप बच्चों सारा कुछ यहाँ पर समझ लीजिएगा, है ना। अब बच्चों आप चाहे तो आपके जो नोट्स है बच्चों, आपने जो साल भर से क्वेश्चन आंसर याद करे हो आप उससे भी पढ़ाई कर सकती है, कर सकते हो। आप यहाँ से क्वेश्चन देखिए और अपने कॉपी में उसके आंसर देख लीजिए, आपने याद करे होंगे तो। लेकिन बच्चों कई छात्र ऐसे हैं जिन्होंने कुछ भी पढ़ाई नहीं की है, तो उनके लिए मैं यहाँ पर सोल्यूशन भी लेकर आया हूँ। तो बच्चों यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन बच्चों आपको तैयारी करनी है, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का सचित्र वर्णन। ये वाला बच्चों आपको जो है क्वेश्चन यहाँ पर तैयार कर लेना है। इसके बाद विद्यार्थियों हम बढ़ते हैं यहाँ पर आगे।
अगला क्वेश्चन है बच्चों यहाँ पर, विद्युत रासायनिक श्रेणी या सक्रियता की श्रेणी किसे कहते हैं, इसकी विशेषताएं लिखिए। तो बच्चों ये वाला क्वेश्चन बच्चों आपको तैयार कर लेना है। बहुत ही कम क्वेश्चन बच्चों आपको दे रहा हूँ, आपके कॉपी में ढेर भर के क्वेश्चन है जो कि कुछ काम के नहीं है, इसलिए बच्चों मैंने आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। अगला क्वेश्चन बच्चों आपको तैयारी करनी है, मोलर चालकता किसे कहते हैं, विशिष्ट चालकता, तुल्यांकी चालकता एवं आणविक चालकता पर तनुता का प्रभाव समझाइए। यह वाला क्वेश्चन आपको तैयार करना है। इसके बाद आपको अगला क्वेश्चन यहाँ पर तैयार करना है, विशिष्ट चालकता एवं सेल स्थिरांक क्या है, इनके बीच में आपको संबंध बनाना है। तो आप जब बच्चों पूरा यहाँ पर सोल्यूशन भी देख सकते हैं, यदि आपने साल भर से पढ़ाई नहीं की है तो बच्चों आपको जो है सोल्यूशन भी यहाँ पर काफ़ी काम पड़ने वाला है। ऐसे बच्चों सिलेक्टेड क्वेश्चन ना तो आपको परीक्षा दिन में मिलेंगे, ना ही परीक्षा बोर्ड में मिलेंगे, ना ही प्रश्न बैंक में मिलेंगे, आपको कहीं भी नहीं मिलेंगे। इसलिए बच्चों मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। प्रश्न बैंक में तो बच्चों आपको जो है इस बार परीक्षा में कुछ भी क्वेश्चन नहीं फंस रहा है, तो बच्चों आपको जो है प्रश्न बैंक से तैयारी नहीं करनी है, कुछ भी क्वेश्चन आपके नहीं फंसने वाले प्रश्न बैंक से, बहुत ही कम क्वेश्चन फंस रहे हैं। अब बच्चों हम बढ़ गए हैं यूनिट फोर की तरफ। यूनिट फोर का नाम है रासायनिक बलगतिकी, केमिकल काइनेटिक्स। तो बच्चों इसमें आपको दो अंक और तीन अंक के प्रश्न पूछे जाने वाले हैं, है ना बच्चों। तो देखिए सबसे सबसे पहले जो है बच्चों आप यहाँ पर वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को देख लीजिए, पूरे वस्तुनिष्ठ प्रश्न आप समझ लीजिएगा। इसके बाद ये एक वाक्य में उत्तर वाले प्रश्न है। अब बच्चों यहाँ पर आ जाते हैं हम तीन अंक वाले प्रश्नों के उत्तर की तरफ। तो बच्चों आप जो है सारे क्वेश्चंस को यहाँ पर देख लीजिए, पूरे बच्चों मैं आपको बारी बारी से यहाँ पर दिखा रहा हूँ, तो आपको कहीं भी यहाँ पर भटकने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। चलिए बच्चों ये इस बारे में भी हम बात कर लेते हैं कि आप इसका जो है पीडीएफ सॉल्यूशन किस प्रकार डाउनलोड कर सकते हो। तो बच्चों यदि आपको इसका पीडीएफ सॉल्यूशन डाउनलोड करना है तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, आप जाइए और डाउनलोड कर सकते हैं। इसके आगे बच्चों हम बढ़ते हैं यूनिट फाइव की तरफ। यूनिट फाइव का नाम है सतह रसायन यानी कि सरफेस केमिस्ट्री। तो बच्चों इसमें देखिए एक एक अंक के दो क्वेश्चन और दो अंक का आपको एक प्रश्न पूछे जाना है। तो बच्चों सबसे पहले बच्चों आप जो है वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को आप देख लीजिए यहाँ पर। फिर बच्चों हम आ गए यहाँ पर तीन अंक के प्रश्न की तरफ। तो बच्चों सारे क्वेश्चन की बच्चों आपको तैयारी कर लेनी है। और बच्चों इसके आगे बच्चों मैं आपके लिए और वीडियो बना दूंगा, इन्हीं क्वेश्चन के अंदर बच्चों मैं आपके लिए ऐसे क्वेश्चन छाट के लाऊँगा, ऐसे मोस्ट क्वेश्चन छाट के लाऊँगा जो कि आपको परीक्षा में देखने को मिलने वाले हैं। वे वीडियो उन छात्रों के लिए हेल्पफुल रहेगा जो सिर्फ पास होना चाहते हैं, है ना। तो बच्चों आप उसके लिए भी देख सकते हैं, उसके लिए बच्चों मैं अलग से क्वेश्चन बनाऊंगा। Very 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 most I M P question रहेंगे। अब बच्चों हम आ गए यूनिट सेवन की तरफ। यूनिट सेवन का नाम है ब्लू पी ब्लॉक के तत्व। इसमें आपको एक अंक के तीन क्वेश्चन और पांच अंक का आपको एक प्रश्न पूछा जाना है। तो सबसे पहले आप वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को यहाँ पर देख लीजिए। जहाँ जहाँ बच्चों आपको चित्र की आवश्यकता पड़ रही है आप परीक्षा में वह चित्र बनाएंगे। बहुत ही कम क्वेश्चन है बच्चों, है ना। देखिए सिर्फ छः क्वेश्चन आपको इसमें दिए गए, इसमें से एक ना एक बच्चों आपका जो है परीक्षा में बिल्कुल हंड्रेड परसेंट गारंटी आपको देखने को मिलने वाला है। अब बच्चों हम आ गए हैं यूनिट एट की तरफ। यूनिट एट का नाम है डी एवं एफ ब्लॉक के तत्व। तो बच्चों यहाँ पर देखिए आपको एक एक अंक के दो क्वेश्चन और तीन अंक का आपको एक प्रश्न पूछा जाने वाला है। तो आप सबसे पहले यहाँ पर वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को आप देख लीजिए, सारे उत्तर भी बच्चों आपको जो है यहाँ पर दे दिए जा रहे हैं। तो बच्चों यहाँ पर तीन अंक के सारे प्रश्न आप देख लीजिए बच्चों, वेरी मोस्ट सिलेक्टेड क्वेश्चन बच्चों आप देख लीजिए। तो बच्चों यहाँ पर आ गए हम दो अंक के प्रश्नों की तरफ। तो बच्चों आप जो है सारे यहाँ पर देख लीजिए। सारे बच्चों आपको इक्वेशन भी याद करने हैं, अच्छे तरीके से आपको सोल्व करके प्रैक्टिस करके आपको देखना है।
तो बच्चों यूनिट 11 में बच्चों आप जो है देख लीजिए, यूनिट 11 का नाम है एल्कोहल, फिनोल एवं ईथर। तो बच्चों इसमें देखिए दो अंक के दो क्वेश्चन और तीन अंक आपको प्रश्न पूछे जाने हैं। तो बच्चों आप जो सबसे पहले दो अंक वाले क्वेश्चन देख लीजिए, सिर्फ दो क्वेश्चन बच्चों आपको इन्हें याद कर लेना है। फिर बच्चों हम बढ़ते हैं तीन अंक के क्वेश्चन की तरफ। सारा बच्चों आपको याद कर लेने हैं। तो बच्चों यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगा रहा होगा तो बच्चों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि बच्चों हम आपके लिए बच्चों ऐसे हेल्पफुल वीडियोस बनाने में बच्चों हमें बहुत मेहनत लगती है। तो बच्चों आपका एक लाइक का हक तो हमारे वीडियो पर बनता ही है, एक लाइक तो बच्चों आप कर ही सकते हो। साथ में बच्चों आपको शेयर तो आपको कर ही देना है ताकि सभी विद्यार्थियों को हमारे इस वीडियो का लाभ मिल सके। अब बच्चों यहाँ पर आ गए हम यूनिट बारह की तरफ। इसमें बच्चों देखिए इसका नाम है एल्डिहाइड, कीटोन एवं कार्बोक्सिलिक अम्ल। इसमें बच्चों आपको जो है दो अंक के प्रश्न पूछे आना है। तो बच्चों आप जो है सारे प्रश्नों को बच्चों आप देख लीजिए, सारे क्वेश्चंस बच्चों आपको बहुत ही अच्छे तरीके से आपको याद कर लेने हैं, प्रिपरेशन आपको इनकी कर लेनी है। सारे ही very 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 most IMP question है बच्चों। अब बच्चों हम बढ़ गए यूनिट थर्टीन की तरफ। इसमें देखिए आप जो है बच्चों सबसे पहले वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को आप देख लीजिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का आप सॉल्यूशन देख लीजिए। आपको बच्चों असली पेपर के चक्कर में बच्चों बिल्कुल भी नहीं रहना है, सिर्फ बच्चों आपको इनकी तैयारी करनी है। असली पेपर के चक्कर में रहोगे तो फेल हो जाओगे। तो बच्चों हम बढ़ गए तीन अंक के प्रश्नों की तरफ।
तो ये थे बच्चों आपके पूरे फुल सॉल्यूशन। तो बच्चों यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि सभी विद्यार्थियों को हमारे इस वीडियो का लाभ मिल सके। मिलते हैं आपको अगले किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।